श्री कृष्ण जन्माष्टमी का दिन श्री संस्थान के इतिहास में तथा श्री सद्गुरु सिद्धराज Manik Prabhu महाराज के जीवन में एक अनूठा महत्व रखता है। आज से छप्पन वर्ष पूर्व के एक अत्यंत अद्भुत प्रसंग का उल्लेख हम यहाँ कर रहे हैं। यह घटना प्रभु महाराज की त्रिकालाबाधित सत्ता, सद्गुरु की महिमा तथा सद्गुरु के सामर्थ्य को दर्शाने वाली अत्यंत अनुपम घटना है। इसलिए केवल वही इस कथा को समझ सकते हैं जिनका हृदय श्रद्धा एवं भक्ति से सिक्त हो। यह प्रसंग सन 1965 का है। उस काल में श्री प्रभु के महिमा मंडित सिंहासन पर श्री सिद्धराज Manik Prabhu महाराज आसीन थे। सन 1945 में श्री शंकर Manik Prabhu महाराज की समाधि के बाद छह वर्ष की आयु में ही श्री जी ने संस्थान की बागडोर अपने कोमल हाथों में थामी थी। आज विद्यमान संस्थान का यह भव्य दिव्य रूप श्री जी के ही भगीरथ परिश्रम का सुंदर परिणाम है। सन 1945 में श्री जी केवल छह वर्ष के थे और श्री शंकर Manik Prabhu महाराज के अकाल देहावसान के कारण किसी प्रकार की कोई विधिवत मंत्र दीक्षा श्री जी को अपने पिता से नहीं मिल पाई थी और उस समय उनका उपनयन भी नहीं हुआ था। ऐसी विकट परिस्थिति में श्री जी पीठासीन हुए थे। 1965 का श्रावण मास महोत्सव माणिकनगर में उत्साह के साथ मनाया जा रहा था। प्रतिदिन श्री प्रभु मंदिर में रुद्राभिषेक, सहस्र बिल्वार्चन, सकल देवता दर्शन और नित्य भजन आदि कार्यक्रम के बाद श्रीजी घर लौटकर प्रसाद ग्रहण करते थे। शाम के समय प्रदोष पूजा के बाद भोजन होने में कभी-कभी रात के 11-12 बज जाते थे। 19 अगस्त की रात श्रीजी ने गुरुवार की प्रदोष पूजा संपन्न की और भोजन आदि कार्यक्रमों के बाद अपने कक्ष में आराम करने चले गए। शुक्रवार 20 अगस्त श्री कृष्ण जन्माष्टमी का दिन उदित हुआ। ब्रह्म मुहूर्त की वेला थी। सर्वत्र निस्पंद नीरवता छाई हुई थी। श्रीजी अपने कक्ष में सोए हुए थे। तभी उनके स्वप्न में श्री शंकर Manik Prabhu महाराज प्रकट हुए। श्री शंकर Manik Prabhu महाराज ने श्रीजी के कानों में गुरुमंत्र का उपदेश दिया और वहीं यह अलौकिक स्वप्न समाप्त हुआ। तेणे दयालुत्व प्रगटविले, श्रीहस्त मस्तकी ठेविले, गुह्य ज्ञाना उपदेशिले, या निज दासा।
आकाश में पूर्व क्षितिज पर सूर्योदय का संकेत देने वाली लाली छाई हुई थी। वह दिव्य स्वप्न तो समाप्त हो चुका था, परंतु श्रीजी अभी भी उसी सुखद अनुभूति में डूबे हुए थे। मंत्र के शब्द श्रीजी के कानों में सतत गूंज रहे थे। श्रीजी ने शीघ्रता से स्नान संध्यादि नित्यक्रम संपन्न किए और प्रभु के तत्कालीन मुख्य अर्चक श्री पुरुषोत्तम शास्त्री को बुलवाकर स्वप्न की घटना का उल्लेख किया। पुरुषोत्तम शास्त्री ने भीम भट्ट, दत्त दीक्षित और गोविंद दीक्षित आदि पंडितों से चर्चा कर श्रीजी को स्वप्न में प्राप्त मंत्र को श्री शंकर Manik Prabhu महाराज की समाधि के समक्ष शास्त्रोक्त विधान से ग्रहण करने का प्रबंध किया। प्रभु मंदिर में श्रावण मास की महापूजा संपन्न करने के बाद श्री जी श्री शंकर Manik Prabhu महाराज के समाधि मंदिर में गए। वहां महाराज श्री ने समाधि की महापूजा संपन्न की और स्वप्न में प्राप्त मंत्र को समाधि के समक्ष दोहराकर उसे पुनः विधिवत स्वीकार किया। इस प्रकार महाराज श्री को जन्माष्टमी के पर्व पर उनके सद्गुरु श्री शंकर Manik Prabhu महाराज ने गुरु मंत्र से अनुग्रहित किया। प्रतिवर्ष जन्माष्टमी के दिन माणिकनगर में श्री सद्गुरु शंकर Manik Prabhu महाराज की समाधि की विशेष पूजा इस ऐतिहासिक प्रसंग के स्मरणार्थ संपन्न की जाती है। गुरु कृपा की यह कथा हमारे हृदय को पुनीत करने के साथ साथ यह संदेश भी देती है कि प्रभु की सत्ता त्रिकाला बाधित है, अखंड है तथा सर्वव्यापी है। श्री सिद्धराज Manik Prabhu महाराज के चरित्र का यह परम पावन प्रसंग भक्तजनों को सद्गुरु भक्ति में सदा सर्वदा समर्पित रहने को प्रेरित करता रहेगा।